जोहार, मैं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat। दोस्तों, आज बात पलामू की तीन सीटों की करेंगे। ये सीटें हैं हुसैनाबाद, भवनाथपुर और पांकी। शुरुआत हुसैनाबाद से। हुसैनाबाद में एनसीपी के टिकट पर जीते कमलेश सिंह चुनाव के ठीक पहले भारतीय जनता पार्टी में आ तो गए हैं, लेकिन उनके सामने चुनौती भाजपा और आजसू के असंतुष्टों से पार पाने की है। कमलेश सिंह के भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने की खबर फैलते ही भाजपा के बड़े नेता ज्योतिरीश्वर सिंह, विनोद सिंह, प्रफुल्ल सिंह, कामेश्वर कुशवाहा, रविंद्र सिंह और अशोक सिंह समेत कई लोग विरोध में एकजुट हुए थे। उनकी एकजुटता क्या रंग लाएगी, यह तो समय ही बताएगा। ऊपर से हुसैनाबाद में जीत का रिपीट नहीं होने वाला फैक्टर भी कमलेश सिंह के लिए एक बड़ी चुनौती बनेगी। तो बाबू साहेब की हार कंफर्म करने के लिए विनोद सिंह, कर्नल संजय सिंह, ज्योतिरीश्वर सिंह और आजसू के कुशवाहा शिवपूजन मेहता तैयार बैठे हैं। यह सब देखकर राजद वाले संजय सिंह यादव तो बहुत खुश हो रहे होंगे। राजपूत बहुल इस सीट पर कमलेश सिंह की मुश्किल बढ़ाने के लिए तीन तीन बाबू साहेब फेंटा कसकर तैयार हैं। इस सीट से कोई भी उम्मीदवार लगातार दो बार जीत दर्ज नहीं कर सका है। कमलेश बाबू इस सीट से दो बार जीते हैं, लेकिन इस बार अगर भाजपा की ओर से उम्मीदवार बने तो घड़ी छोड़कर कमल थामने का फैसला उनको महंगा पड़ता दिखाई दे सकता है, क्योंकि 1990 के चुनाव को छोड़ दें तो यह सीट कभी भी भाजपा के पाले में नहीं रही है। साल 2000 और 2009 में राजद के संजय सिंह यादव यहां से जीत चुके हैं, पर 2014 में आजसू के कुशवाहा शिवपूजन मेहता बसपा के टिकट पर चुनाव लड़कर एक तरफा जीते थे। सैन्य प्रकोष्ठ और किसान ब्रिगेड वाले कर्नल संजय सिंह पाँच साल से क्षेत्र में जमीन आसमान एक किए हुए थे। तन मन धन सब झोंक दिया था। भाजपा के टिकट के लिए मेहनत कर रहे थे। वे किसी हाल में बैठने वाले नहीं हैं। अगर उनको टिकट नहीं मिला तो भी वे चुनाव लड़ेंगे। अगर कर्नल संजय निर्दलीय या किसी दूसरी पार्टी से टिकट लेकर चुनाव मैदान में उतरते हैं तो कमलेश सिंह का समीकरण गड़बड़ा सकते हैं। ऊपर से कहीं विनोद कुमार सिंह भी बागी बन गए तो कमलेश सिंह को बीजेपी का टिकट लेना भारी पड़ सकता है, क्योंकि एनसीपी में रहते हुए जो मुस्लिम वोट उन्हें मिला करते थे वे भी शायद अब नहीं मिलेंगे। हुसैनाबाद में शिवपूजन मेहता भी एक बड़ा फैक्टर हैं। अगर शिवपूजन मेहता आजसू छोड़कर बहुजन समाज पार्टी से लड़े तो जीतने की हालत में भी आ सकते हैं, क्योंकि इस बार बसपा का अलायंस ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम के साथ है। 2019 में शिवपूजन मेहता को 15,544 वोट आए थे, जो उनके निजी वोट थे। बसपा के उम्मीदवार शेर अली को 28,877 वोट मिले थे। बसपा के वोटरों पर भी शिवपूजन मेहता का प्रभाव है, क्योंकि वे 20 साल तक बहुजन समाज पार्टी से जुड़े रहे हैं।
हुसैनाबाद सीट के भाजपा के खाते में जाने से कुशवाहा समाज के लोग आजसू से खासे नाराज हैं। कुशवाहा समाज के बुद्धिजीवियों का कहना है कि बिहार की तरह झारखंड में लव कुश समीकरण काम नहीं करता है। समाज के सोशल मीडिया साइट्स पर इसकी अच्छी खासी चर्चा भी हो रही है। कुशवाहा समाज की अच्छी आबादी हुसैनाबाद में रहती है, जिसका फ़ायदा कुशवाहा शिवपूजन मेहता को मिलेगा। तो कुल मिलाकर हुसैनाबाद में अगर भाजपा कमलेश सिंह को चुनाव मैदान में उतारने का फैसला करती है तो यह कितना सही दांव साबित होगा, यह तो जनता का फैसला ही बताएगा। अब आते हैं भवनाथपुर की सीट पर। भवनाथपुर में कोई रॉकेट साइंस नहीं है, यहाँ बिल्कुल सीधा सीधा समीकरण है। भानु प्रताप शाही तीन बार यहाँ से विधायक रहे हैं और अभी लगातार दो टर्म से विधायक चुने जाते रहे हैं। तीनों बार भानु प्रताप अलग अलग दलों से जीते हैं, तो जाहिर है क्षेत्र में उनका व्यक्तिगत जनाधार है। 2019 में पहली बार वे भाजपा में शामिल हुए थे और भानु प्रताप शाही और भाजपा के मिले जुले जनाधार ने 2019 के चुनाव में उन्हें करीब चालीस हज़ार वोटों से चुनाव जिता दिया था। भानु प्रताप शाही को छियानवे हज़ार आठ सौ अट्ठारह वोट मिले थे। बसपा की सोगरा बीबी दूसरे नंबर पर थीं और निर्दलीय अनंत प्रताप देव उर्फ छोटे राजा तीसरे नंबर पर रहे थे। सोगरा बीबी को छप्पन हज़ार नौ सौ चौदह और छोटे राजा को तिरपन हज़ार पचास वोट मिले थे। अनंत प्रताप देव अब जेएमएम में आ चुके हैं और ताहिर अंसारी और उनकी पत्नी सोगरा बीबी ने घोषणा कर दी है कि वे या उनके परिवार का कोई सदस्य चुनाव नहीं लड़ेगा और वे छोटे राजा को समर्थन देंगे। अब 2019 में सोगरा बीबी और अनंत प्रताप को मिले वोटों को जोड़ दें तो यह आंकड़ा एक लाख नौ हज़ार नौ सौ चौंसठ का होता है, जो भानु प्रताप शाही को मिले वोटों से तेरह हज़ार एक सौ छियालीस वोट ज़्यादा है। हालांकि चुनाव में हमेशा दो और दो चार नहीं होता, लेकिन फिर भी भानु प्रताप शाही और अनंत प्रताप देव में अगर सीधी टक्कर हुई तो इस बार मुकाबला बेहद कांटे का होगा और कोई पूर्वानुमान लगाना मुश्किल होगा। अब आते हैं पांकी की सीट पर। यहाँ भाजपा के कुशवाहा शशिभूषण मेहता विधायक हैं। 2019 में उनके भाजपा में शामिल होने पर काफ़ी विवाद हुआ था, हंगामा हुआ था, लेकिन टिकट पा गए, चुनाव जीत गए थे। इस बार के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कुशवाहा शशिभूषण मेहता के अलावा अमित तिवारी और लवली गुप्ता भी दावेदार हैं, लेकिन लगता नहीं है कि कुशवाहा जी का टिकट कटेगा। कांग्रेस की बात करें तो पूर्व विधायक देवेंद्र कुमार सिंह उर्फ बिट्टू सिंह और लाल सूरज के बीच टिकट की दावेदारी है। एक को टिकट मिला तो दूसरा निर्दलीय लड़ेगा या किसी दूसरे दल की तरफ से ताल ठोक सकता है। एक खास बात यह है कि पांकी से इस बार मधु कोड़ा सरकार में अहम किरदार रहे विनोद सिन्हा भी निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में चुनाव मैदान में ताल ठोकेंगे। वे भी कुशवाहा जाति से आते हैं और समीकरणों को उलट-पुलट कर सकते हैं। विनोद सिन्हा पिछले कुछ समय से क्षेत्र में काफ़ी सक्रिय हैं, तो पांकी में भी मुकाबला त्रिकोणीय होने के पूरे आसार हैं।
तो कुल मिलाकर पलामू की इन तीन सीटों पर भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों के सामने इस बार 2019 के तुलना में थोड़ी ज़्यादा कठिन चुनौती होगी। दोस्तों, इस वीडियो पर अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक इजाज़त दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।